हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains पे। और आप सभी के सामने एक और नए सेशन के साथ मैं आ चुका हूं। सेशन का टारगेट है representing real numbers on the number line, यानी कि आज के सेशन में हम real numbers को रिप्रेजेंट करने वाले हैं कहां पे, number line पे। और इस सेशन से पहले real numbers वाला जो number system वाला जो चैप्टर है, बहुत सारी वीडियोस आ चुकी हैं, तो नीचे प्लेलिस्ट का लिंक है, जाइए उन सभी वीडियोस को देखिए, क्योंकि नाइन्थ का सिलेबस जो है जोर शोर से मैं कंप्लीट करवा रहा हूं आपका, और बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा अगर आप मेरे साथ फटाफट पढ़ते रहेंगे तो। फिलहाल सेशन का टारगेट क्लियर है, कहीं कोई समस्या? तो आज के सेशन में हम करेंगे क्या सर, ये बताओ। तो देखो बच्चों, पहले मैं आपको बता चुका हूं कि दुनिया में जितने भी नंबर्स होते हैं, जितने भी मतलब real numbers की बात चल रही है, इन सभी real numbers को हम number line पे दिखा सकते हैं और उसी का तरीका मैं आज इस सेशन में आपको दिखाऊंगा। और ये सारी चीजें आपको Magnet Brains प्रोवाइड करता है फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि Magnet Brains पे आपको इसमें से कोई दो वीडियो देखने के बाद बाकी वीडियोस देखने के लिए कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। सारी चीजें आपके लिए फ्री है। कहां पे फ्री है? तो आपको जाना है Magnet Brains की वेबसाइट पे, जो कि है www.magnetbrains.com। ये तो बात हो गई Magnet Brains की। सेशन का टारगेट भी आपको मालूम है, तो ऐसा करते हैं सेशन को हम कर देते हैं स्टार्ट। और यहां पे हमारे पास ऑलरेडी एक क्वेश्चन गिवन है कि लोकेट करना है 2.665 ऑन द number line. तो यहां पे ऑल्दो मैंने आपको बढ़िया तरीके से डायग्राम वायग्राम दिखाया है तो उसी से समझाऊंगा, पर पहले आप सवाल को समझो, फिर हम सवाल को आगे बढ़ाएंगे। आपको लोकेट करना है 2.665 कहां पे, number line पे। सर ये कैसे लोकेट करोगे, थोड़ा आप हमको समझाइए। तो आपके पास नंबर है 2.665, क्या नंबर है आपके पास, 2.665। कैसे लोकेट करेंगे सर? तो सुनिए, अगर आप अपने number line पे फोकस करेंगे बच्चों, तो ये जो नंबर है 2.665, ये एक ऐसा नंबर है जो 2 और 3 के बीच में आना चाहिए। किसके बीच में आना चाहिए? 2 और 3 के बीच में आना चाहिए। ये नंबर 2 से बड़ा है और आपके 3 से छोटा है, तो हमें बस इस नंबर को इन दोनों नंबरों के बीच में कर देना है प्लेस। अगर हमने ये काम कर दिया तो हमारा नंबर जो है खुद ब खुद लोकेट हो जाएगा। ये काम कैसे करोगे सर? तो सुनो, ये काम मैंने किया है यहां पे। मैंने बोला, यहां पे देख सकते हैं आप कि हमारे पास एक बढ़िया सा number line है। इस number line पे मैंने नंबर बनाए हैं, जैसे यहां पे जीरो है, यहां पे वन है, यहां पे टू है और यहां पे कौन है, थ्री है। तो मैं जानता हूं कि मेरा जो ये नंबर होगा ये टू और थ्री के बीच में होगा, तो मैंने टू और थ्री को मैग्नीफाई कर दिया। क्या कर दिया बच्चों मैंने टू और थ्री को? मैंने टू और थ्री के बीच की जगह को कर दिया है मैग्नीफाई। तो ये जो नीचे वाला number line है ना, ये ऊपर वाले number line का छोटा सा हिस्सा है, आप खुद देख सकते हो। यहां पे टू थ्री था, तो यहां पे देखो मैग्नीफाइंग ग्लास भी बनाया मैंने, उससे मैंने टू और थ्री वाली जगह को कर दिया है मैग्नीफाई, और वो मैग्नीफाई होके ऐसा बन चुका है। अब यहां पे सिर्फ और सिर्फ टू है और यहां पे सिर्फ और सिर्फ मेरे पास थ्री है। तो अब मुझे नंबर्स को प्लेस करना है इन दोनों के बीच में। अब ये कैसे प्लेस करूंगा तो सुनिए, तो अब टू और थ्री के बीच की बात करूंगा मैं, तो इन दोनों को हटा देता हूं लाइनों को। अगर मैं टू और थ्री के बीच की बात करूंगा तो आपने कभी वो स्केल देखा है? कई कंपनियां जो स्केल बनाती थी तो उन स्केल में ऐसा रहता है, या फिर कोई सा भी स्केल देख लो, जैसे कि यहां पे जीरो है, वन है, और जीरो वन के बीच में ऐसे छोटे छोटे पार्टीशंस बने रहते हैं। उन्हीं पार्टीशंस को मैंने यहां पे दिखाया है। कैसे? तो देखो ये टू है, ये थ्री है, तो उनके बीच में छोटे-छोटे पार्टीशंस को मैंने यहां पे आपको बना के दिखाया है। और इन पार्टीशंस के ऊपर मैंने नंबर भी लिखे हैं, जैसे कि ये हो गया मेरे पास 2.1, तो ये हो जाएगा कौन सा, ये हो जाएगा 2.2, ऐसे करके नंबर भी मैंने आपको लिख के दिखाए हैं। अब देखिए मेरा नंबर था 2.665, तो टू हो गया, टू मुझे मिल गया, डेसिमल मुझे मिल गया। अब मुझे पहुंचना कहां है, मुझे पहुंचना है सिक्स तक, तो ये मैं पहुंच गया 2.6। देखो कहां पहुंच गया मैं, ये मैं पहुंच गया मेरे 2.6 तक, तो मैं 2.6 तक तो पहुंच गया, अच्छी बात है। तो हम पहुंच गए 2.6 तक। पर यहां पे कहानी खत्म नहीं होती है, क्योंकि सिर्फ 2.6 तक नहीं पहुंचना था हमको, तो 2.6 के आगे जाना था। अब 2.6 के आगे जाना है तो आप ये वाली जगह, कौन सी वाली जगह, ये जो जगह है ना 2.6 से लेकर 2.7, इस छोटी जगह को करोगे मैग्नीफाई। कौन सी जगह को, 2.6 और 2.7 के बीच में जो जगह है, ये वाली जगह 2.6 है, ये वाली जगह 2.7 है, इस छोटी जगह को भी हमने कर दिया मैग्नीफाई। तो जब आपने इस छोटी जगह को मैग्नीफाई किया तो यहां पे आपको 2.6 मिल गया, जबकि यहां पे आपको मिल गया है 2.7। अब आपको कहां तक जाना है, देखो 2.6 तक पहुंच गए, उसके बाद वापस से 6 तक जाना है, तो ये देखो ये बन गया 2.61, ये बन गया आपके पास 2.62, ये बन गया 2.63, ऐसे ही जाते जाते आप यहां पे पहुंच गए, जो कि एक्चुअली कौन है मालूम है, ये है आपके पास 2.66। कौन है ये, ये है आपके पास 2.66। टेंशन मत लो, इस सारी चीजों को मैं और अच्छे से डायग्राम से समझाऊंगा। अभी आप पैटर्न समझो थोड़ा, फिर से हम इसी क्वेश्चन को करेंगे सेम डायग्राम्स पर मैं मेरे हाथ से बनाऊंगा। तो ये आप पहुंच गए 2.66 तक। 2.66 तक पहुंचने के बाद हमने कहानी खत्म नहीं की, हम यहां पे देख सकते हैं कि भैया यहां पे 2.66 है, यहां पे 2.67 है, इस छोटी जगह को मैग्नीफाई कर दो। तो मैंने इस छोटी जगह को मैग्नीफाई कर दिया और यहां पे 2.66 आ गया, यहां पे 2.67 आ गया, और इसके बीच में हमको चाहिए कौन सा नंबर, 2.665। तो हमको पहुंचना है 5 तक, तो 2.66 तक पहुंच गए। उसके बाद देखो 2.661 होगा, 2.662 होगा, और ये बीच वाला जो नंबर है वो कौन हो गया, वो आपके पास हो गया 2.665। बात खत्म, खेल खत्म, आपने उसको रिप्रेजेंट करवा दिया।
हो सकता है आप में से कई बच्चों को ये सारी चीजें समझ में नहीं आई हो जो मैंने यहाँ पे बताया। अरे भाई हो गया, कोई बात नहीं, नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं। इसीलिए हम क्या करेंगे, इन सारी चीजों को अब हाथ से बना बना के और, और एकदम डिटेल में, गहराई में इसको समझेंगे, क्योंकि एग्जाम में इसका क्वेश्चन हर बार आया है, हमेशा आया है। तो चलिए मैं आपको जरा इस क्वेश्चन को अच्छे से एकदम डिटेल में समझाता हूं। तो नंबर है आपके पास 2.665, ठीक है सर, नंबर है 2.665। जैसा कि मैंने बोला था कि आपका जो नंबर होगा 2.665, ये 2 और 3 के बीच में करेगा लाई। अब 2 और 3 के बीच में कहां पे लाई करेगा हम नहीं जानते हैं कहां पे लाई करेगा, ठीक है, कोई परेशानी की बात नहीं, कहीं ना कहीं तो लाई करेगा। तो यहां पे डायग्राम में देखोगे तो मैंने 2 और 3 को क्या किया था, मैग्नीफाई कर दिया था। तो हम यही काम करेंगे कि जो ये 2 और 3 वाली जगह है हम इसको कर देंगे मैग्नीफाई। तो 2 और 3 वाली जगह को मैग्नीफाई आप करोगे तो यहां पे देखो आपका Number Line कुछ ऐसा दिखेगा। यहां पे आपके पास 2 हो गया, जबकि यहां पे कौन हो गया, 3 हो गया, और ये बीच वाली जगह 10 इक्वल प्लेसेस में डिवाइड होगी। तो ये हो गया आपके पास 2.1, ये हो गया आपके पास 2.2, ये हो गया आपके पास 2.3, ये हो गया आपके पास 2.4, ये आपके पास 2.5, यहां पे 2.6, यहां पे 2.7, फिर 2.8 और फाइनली 2.9, और 2.10 की जगह क्या होता है, 3 हो जाता है। तो हमने ऐसे नंबर्स दिखा दिए। अब इसमें देखिए पहला तो 2 है, फिर पॉइंट है, फिर 6 है, तो 2.6 तक पहुंच जाओ तो आप यहां पे 2.6 तक पहुंच गए। ये आपने एक नंबर रिप्रेजेंट करवा लिया, अभी पूरा नंबर रिप्रेजेंट नहीं हुआ। अब आपके पास एक जगह है 2.6 से शुरू होने वाली और 2.7 तक खत्म होने वाली, यानी कि इस जगह की बात करेंगे हम 2.6 से लेकर 2.7 तक। तो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ये जो जगह है ना आपकी, कौन सी जगह, 2.6 से लेकर 2.7 तक, तो यहां पे हम लिख देंगे कि भैया ये है हमारे पास 2.6, ये है हमारे पास 2.7, हम इस जगह को कर देंगे फर्दर मैग्नीफाई। तो हमने इस फर्दर को मैग्नीफाई कर दिया, तो यहां पे आ चुका है आपके पास 2.6, यहां पे कहीं आ चुका है आपके पास 2.7, और इसको फिर हम 10 प्लेसेस में डिवाइड कर देंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नवा और दसवां, हो गए डिवाइड। अब हमको देखो कहां तक पहुंचना है, ये कौन सा हो गया, ये आपके पास हो जाएगा 2.61, ये कौन सा हो जाएगा 2.62। हमको कहां पे पहुंचना है, देखिए हमको पहुंचना है 2.66 तक। तो छठवीं लाइन ढूंढिए, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं। ये जो छठवीं लाइन है ना आपकी, ये मालूम है कौन सी हो गई, ये हो गई आपके पास 2.66 वाली लाइन। कौन सी वाली लाइन, 2.66 वाली लाइन। और इसका जो अगला लाइन है, इसका जो अगला लाइन है फर्दर हम इसको मैग्नीफाई कर देंगे। तो ये तो 2.66 है, ये कौन होगा, ये होगा आपके पास 2.67। तो 2.66 और 2.67 वाली जगह को हमने कर दिया मैग्नीफाई। लो भैया हमने दोनों जगह को कर दिया ऐसे मैग्नीफाई, तो ये कुछ आपके पास ऐसा हो गया। तो यहां पे कितना है, यहां पे आपके पास है 2.66, यहाँ पे क्या है आपके पास, यहाँ पे आपके पास है 2.67। ये आपने दोनों नंबर्स को कर दिया रिप्रेजेंट। अब सुनिए, वापस से इसको 10 प्लेसेस में डिवाइड कर दीजिए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नवां और दसवां। इक्वल नहीं है, आपको एग्जाम में इनको इक्वल बनाना पड़ेगा। तो आपको फाइनली पहुंचना, देखो 2.66 तक पहुंच गए। अब पांचवें लाइन पे पहुंचो, तो पहला लाइन, दूसरा लाइन, तीसरा लाइन, चौथा लाइन और पांचवा लाइन, ये जो आप फाइनल पे पहुंच गए तो आपने अपना आंसर को अचीव कर लिया, यानी कि यही है आपके पास 2.665। तो आपको एग्जाम में ये पूरा ऐसे करके दिखाना पड़ेगा, फिर जाके आपको नंबर दिए जाएंगे। अगर आप इतना नहीं करेंगे ना, फिर कहानी में जो है गड़बड़ भैया हो जाएगी। चलिए, तो आई होप आपको मेथड क्लियर है, कहीं पे कंफ्यूजन नहीं है। ये जो मेथड हमने पढ़ा है बच्चों, इस मेथड को हम बुलाते हैं सक्सेसिव मैग्निफिकेशन। क्या बुलाते हैं? Successive magnification. Successive magnification का मतलब है हम मैग्नीफाई कर रहे हैं और बार बार मैग्नीफाई कर रहे हैं। So this method is called successive magnification. चलिए, यहां पे भी ये क्वेश्चन हो जाता है खत्म और बढ़ जाते हैं हम अगले सवाल की तरफ। एक सिंपल एक और एग्जांपल है, वीडियो ज्यादा बड़ा नहीं है, सिंपल एक और एग्जांपल। अरे ये तो वही है, ये वाला, हाँ ये वाला आपके पास क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। यहां पे आपके पास नंबर है 5.3 है और 7 पे ऐसे बार है। भैया अब ये नंबर तो कौन सा हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, पर उन्होंने बोला है up to 5 decimal places. Up to 5 decimal places मतलब 5.37777, ये जो नंबर है आपको इसको रिप्रेजेंट करवाना है number line पे। तो जो काम पिछली बार किया था वही काम हम यहां पे कर देंगे। पहले नंबर लिख लेते हैं, नंबर है 5.3777 और 7, ये आपके पास है ऐसे नंबर्स। पांच प्लेसेस हैं डेसिमल के बाद, हाँ है। तो सुनिए, जो 5.37777 है ये किस किस के बीच में लाई करेगा, तो 5 के बीच में और 6 के बीच में लाई करेगा, ये सभी लोग जानते हैं। और इसके बीच में कितने प्लेसेस होंगे, 10 प्लेसेस। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नवा और दसवां, 10 प्लेसेस में डिवाइड हो गए, कोई परेशानी नहीं। देखो पहला डिजिट क्या है, 5.3, तो तीसरे वाले पॉइंट पे जाओ, ये आपके पास पहुंच गया तीसरा वाला पॉइंट। ये कौन सा नंबर हो गया, ये आपके पास हो गया 5.3, और इसका अगला क्या हो जाएगा, इसका अगला हो जाएगा 5.4। तो ये जो 5.3 और 5.4 है इसको आप कर दो मैग्नीफाई, तो हमने इन दोनों को कर दिया ऐसे मैग्नीफाई। यहां पे आ गया आपके पास 5.3, यहां पे आ गया आपके पास 5.4। अब वापस से इनको 10 बराबर हिस्सों में डिवाइड कर दो, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नवां और दसवां, 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिए। बीच में हमेशा 9 लाइन बनते, देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ऑल्दो इक्वल पार्ट्स में मैंने नहीं किए, पर आपको एग्जाम में स्केल से करना पड़ेगा। अब देखिए अगला डिजिट क्या है, सेवेंथ।
सेवेंथ वाली लाइन पे जाइए, one two three four five six seven, यानी कि ये जो आपके पास प्लेस हो गया ये कौन बन गया, ये आपके पास बन गया 5.37 और ये कौन है, ये है आपके पास 5.38। अब इन दोनों को क्या करेंगे, हम मैग्नीफाई कर देंगे। तो हमने इन दोनों को फर्दर कर दिया मैग्नीफाई, तो यहां पे हमने इन दोनों को फर्दर कर दिया मैग्नीफाई। यहां पे हमारे पास है 5.37, यहां पे हमारे पास है 5.38। वापस से 9 लाइंस बनाइए बराबर दूरी पे, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं एंड नवी लाइन। तो 5.37 के बाद अगला क्या है, 7, तो सेवेंथ लाइन पे जाओ, first, second, third, fourth, fifth, six, seventh. ये आप पहुंच गए किस पे, ये आप पहुंच चुके हैं 5.377 पे पहुंच गए। और अगली लाइन किसकी होगी, अगली होगी आपके पास 5.378 पे, ठीक है। तो आप इन दोनों प्लेसेस को क्या करना है, मैग्नीफाई करना है। तो चलो यही काम करेंगे कि इन दोनों प्लेसेस को हम कर देंगे मैग्नीफाई। तो हमने उन दोनों प्लेसेस को कर दिया मैग्नीफाई। तो यहां पे हो चुका है हमारे पास 5.377, यहां पे है हमारे पास 5.378 और वापस से 9 बराबर लाइनें 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। अब इसमें देखो 5.377, अगला देखो, अगला फिर से 7 है, तो सेवेंथ वाली लाइन 1, अच्छा ये तो 5.3 का है ना, ठीक है, और ये 5.38 का है, 1 2 3 4 5 6 7, ओके डन। तो ये आपके पास पॉइंट आ गया। ये क्या हो गया, ये हो गया आपके पास 5.3777, तीन बार 7 आपने लिख दिया। और इसका अगला क्या हो जाएगा, वही पैटर्न में जाओगे तो 5.377 और यहां पे आ जाएगा 8, और फर्दर आप इसको कर देंगे मैग्नीफाई। तो हमने अब इसको कर दिया है मैग्नीफाई, तो यहां पे आ चुका है आपके पास 5.3 तीन बार 7, यहां पे आपके पास आ चुका है 5.3 दो बार 7 और फिर है आपके पास कितना, फिर है आपके पास 8। अब इसके बीच की जगहों को 9 इक्वल लाइन से डिवाइड कर दीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। और हमको जाना है सेवेंथ पे, तो वापस सेवेंथ वाली लाइन पे चले जाओ, first second third fourth fifth six seventh. ये है हमारे पास हमारा फाइनल आंसर और यही है कौन, यही है हमारे पास 5.3777 और लास्ट में एक बार और 7। और इस तरीके से हमने हमारे पॉइंट को जो जो भी पॉइंट था उसको हमने Number Line पे रिप्रेजेंट कर लिया। तो वही, वही प्रोसेस अपनाया हमने। प्रोसेस का नाम आप जानते हैं सक्सेसिव मैग्निफिकेशन। तो सक्सेसिव मैग्निफिकेशन आपका इसी तरीके से काम करता है, उसी को हमने यहां पे लगाया और हमारा आंसर जो है हमारे सामने आ चुका है। I hope आपको क्रिस्टल क्लियर है, कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। चलिए, तो ये क्वेश्चन भी हो गया, आपका एग्जाम्पल जो था यहां पे खत्म हो गया और इस वीडियो में इतना ही था, इससे ज्यादा आपको इस वीडियो में मुझे नहीं बताना था। बट हाँ, आप Magnet Brains की वेबसाइट के बारे में जान लीजिए, आपके एजुकेशन के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल है ये वेबसाइट, क्योंकि वेबसाइट पे कंटेंट जो है बहुत अच्छे से अरेंज्ड है। तो आपको गूगल क्रोम पे जाना है, आपको वहां पे टाइप करना है Brains dot com जब टाइप करोगे ये वेबसाइट खुल जाएगी। इसमें सीबीएसई इंग्लिश मीडियम के अंदर आप अपने class 9th को कर लीजिएगा सेलेक्ट। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे एक नया विंडो खुलेगा और जितनी भी चीजें हम कवर कर रहे हैं वो सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इसमें आप वॉच नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना तो एक और नई विंडो खुलेगी और इसमें जो भी चीजें हम कवर कर रहे हैं वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। तो जो भी वीडियो आपको देखने लायक लगे, जो भी आपको देखनी है उस वीडियो पे आप क्लिक कर दो और वो वीडियो आपके सामने खुल जाएगी। आप उस वीडियो को पढ़िए, जो भी लगे जैसा भी लगे आप उसमें तेज कर लो, स्लो कर लो, अगली वीडियो के लिए नेक्स्ट वीडियो का ऑप्शन है, वो सारे ऑप्शंस आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। और ये सारी चीजें Magnet Brains प्रोवाइड करता है 100% फ्री। और सिर्फ इसी क्लास के लिए नहीं तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ के लिए सब कुछ Magnet Brains free of cost provide आपको करता है। बस आपको तीन काम करने हैं, वीडियोस को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जितना हो सके इन वीडियोस को आपको शेयर करना है, क्योंकि फ्री एजुकेशन है, हर बच्चे तक ये पहुंचना चाहिए। आई होप कि आपको ये जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ number line है ये समझ में आया होगा। नहीं समझ आया परेशान मत हो, जहां डाउट है कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, क्योंकि इसके बाद इसी एक्सरसाइज का ये जो एग्जांपल करवाया ना मैंने आपको, इसके बाद 1.4 वाले एक्सरसाइज का सोल्यूशन आएगा, तो वहां पे वापस से हम इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे तो वहां पे और ज्यादा आपको क्लैरिटी हो जाएगी। So thank you so much कि आपने इतना टाइम दिया और आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला।